नमस्कार, ट्रेंडिंग स्टॉक्स में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं संदीप ग्रोवर और Ola Electric का शेयर फोकस में है, लाइमलाइट में है, चर्चा में है और चर्चा इस बात को लेकर है आ, निवेश करें या नहीं करें, क्योंकि इस शेयर में जिस तरह की चाल बनी थी IPO की लिस्टिंग के बाद से और जिस तरह की गिरावट आई हाई बनने के बाद, अब इस रिकवरी में क्या शेयर में खरीदारी करनी चाहिए नहीं करनी चाहिए, इस सवाल को लेकर बहुत सारे लोग चिंतित हैं, बहुत सारे लोग मन विचार कर रहे हैं कि क्या अब इस शेयर में एंट्री कर लेनी चाहिए। इसीलिए हमने Ola Electric के शेयर को आज आपके लिए कवर भी किया है। तो पहले देखते हैं कि शेयर में किस तरह का एक्शन बना है, कितनी गिरावट हुई थी और अब इस शेयर में जो रिकवरी हो रही है उसमें आपको क्या करना चाहिए, ये आपको बताएंगे। पहले देखिए, आज इस शेयर में आज हमने देखा है कि पाँच परसेंट तक का जो अपमूव है वो देखने को मिला। इंटरडे में शेयर ने एक सौ इकतीस रुपये तक का जो हाई लेवल है वो टच किया था और पाँच दिन से लगातार इस शेयर में गिरावट हो रही थी और पाँच दिन में आप देखेंगे शेयर ऑलमोस्ट पच्चीस परसेंट के आसपास करेक्ट हो चुका था, क्योंकि इस शेयर ने बीस अगस्त को एक सौ सत्तावन रुपये चालीस पैसे का हाई लेवल छुआ था। नौ अगस्त को इसकी लिस्टिंग हुई थी और उसके बाद डबल हो गया था यह शेयर और वहां से पाँच दिन में लगातार इसमें पच्चीस परसेंट के आसपास की गिरावट देखने को मिली थी और आज इस शेयर में हो रही है रिकवरी। कल इस शेयर अगर आप देखें छब्बीस अगस्त को एक सौ अठारह रुपये साठ पैसे तक गिर गया था, तो हाई लगाया था एक सौ सत्तावन रुपये चालीस पैसे का और वहां से गिरकर आ गया था एक सौ अठारह रुपये साठ पैसे पर और उन लेवल से इस शेयर में अब रिकवरी देखने को मिल रही है। तो गिरा क्यों था शेयर? एक सौ सत्तावन रुपये चालीस पैसे का जो हाई बना था वहां से इस शेयर में गिरावट क्यों आई थी, पहले वो समझ लेते हैं, फिर आपको बताएंगे कि आखिर इस कंपनी में वो आपको करना क्या चाहिए। देखिए, लिस्टिंग के सात दिन के अंदर ही आप देखें ये शेयर डबल हो गया था, दो गुना से ज़्यादा हो गया था। जैसे मैंने कहा छिहत्तर रुपये का इशू प्राइस था और एक सौ सत्तावन रुपये चालीस पैसे इसका हाई लेवल है जो कि इसने छुआ है, तो दो गुना से ज़्यादा ये शेयर बढ़ चुका था अपने इशू प्राइस से। नौ अगस्त को लिस्टिंग हुई थी, लिस्टिंग एकदम सपाट हुई थी, लेकिन लिस्टिंग के बाद हमने देखा था इस शेयर में बाइंग इंटरेस्ट देखने को मिला था। उस दिन भी शेयर में सर्किट लग गया था ऊपर का और उसके बाद से आप देखिए सात दिन में ही ये शेयर दो गुना हो गया था और जितने वैल्यूएशन पे ये ट्रेड करने लगा था, टेस्ला जो कि दुनिया की सबसे बड़ी ईवी कंपनी मानी जाती है, यूएस में लिस्टेड है, उससे भी ज़्यादा महंगे वैल्यूएशन पर ये स्टॉक ट्रेड करने लगा था, जिस वजह से मुनाफा वसूली आना स्वाभाविक थी। और जिस तरह का मूव हमने देखा, सात दिन में ये शेयर दो गुना हो गया था। उसके बाद स्टॉक एक्सचेंजेस की ओर से भी एक कॉशनरी मूव देखने को मिला था। शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म एएसएम फ्रेमवर्क में इस शेयर को डाल दिया गया था दोनों एक्सचेंजेस की ओर से। निवेशकों को जिस तरह से वॉलेटिलिटी या तो फिर उठापटक हो रही थी उससे बचाने के लिए, उससे कॉशन करने के लिए, सतर्क करने के लिए स्टॉक एक्सचेंजेस की ओर से ये जो फैसला है वो दरअसल लिया गया था, जिस वजह से भी इस शेयर में हमने गिरावट का रुख आता हुआ देखा है। आप नंबर्स भी देखें, जो परफॉर्मेंस आया इनका उसमें भी घाटा बढ़ता हुआ दिखा था। दो सौ सड़सठ करोड़ का जो घाटा था पहली तिमाही में वो बढ़कर तीन सौ सैंतालीस करोड़ रुपए पहुंच गया। हालांकि रेवेन्यूज इनके बढ़े थे, वो पॉजिटिव साइन था, बत्तीस परसेंट से ज़्यादा इनके रेवेन्यूज बढ़कर सोलह सौ चवालीस करोड़ रुपए के आसपास आते हुए दिखे थे। लेकिन जिस तरह का फिनोमिनल रन इसमें देखने को मिला था, वैल्यूएशन जिस तरह से महंगे हो गए थे और वैल्यूएशन को लेकर जो कंसर्न थे उस वजह से प्रॉफिट बुकिंग की वजह से इस शेयर में हमने पाँच दिन तक लगातार गिरावट होती हुई देखी है, एक सौ सत्तावन रुपये का, एक सौ सत्तावन रुपये चालीस पैसे का हाई बनने के बाद। अब इस कंपनी में कंसर्न क्या है, देखिए ये जो घाटा हो रहा है थोड़ा वो भी आपको समझा देते हैं कि आखिर इस घाटे की वजह क्या है, फिर आपको बताएंगे कि शेयर में करना क्या है। देखिए पर व्हीकल अगर आप देखेंगे जो ई स्कूटर्स बनाते हैं, पर व्हीकल इनको करीब चौबीस हज़ार रुपये का नुकसान हो रहा है फिलहाल, क्योंकि सब्सिडी वाला जो फैक्टर है वो इनके लिए दिक्कत की बात है। और घाटे की रिकवरी के लिए एक्सपर्ट्स का ऐसा मानना है कि जो बैटरी की कॉस्ट है, बैटरी की कीमत है, उसको नीचे लाना, उसका नीचे आना बहुत ही अहम है इनके लिए। और वो कैसे हो सकता है, जब ये अपनी खुद की बैटरी मैन्युफैक्चरिंग की शुरुआत करेंगे। अगर वो मैन्युफैक्चरिंग शुरुआत होगी तभी इनकी बैटरी की कॉस्ट नीचे आएगी, तभी ये प्रॉफिट यानी कि मुनाफे में आते हुए नजर आ सकते हैं। अब एक्सपर्ट्स का ऐसा मानना है कि एफ वाई ट्वेंटी फाइव यानी कि मौजूदा वित्त वर्ष या फिर एफ वाई ट्वेंटी सिक्स यानी कि अगले वित्त वर्ष में ये जो बैटरी खर्च है ये घटने का अनुमान फिलहाल तो उनको नज़र नहीं आता है, क्योंकि आ, ये जो आ, बैटरी मैन्युफैक्चरिंग है ये इस मौजूदा वित्त वर्ष में या अगले वित्त वर्ष में शुरू होने की जो चांसेस हैं वो काफ़ी कम नज़र आते हैं। हो सकता है कि एफ वाई ट्वेंटी सिक्स के लेटर हाफ में या फिर एफ वाई ट्वेंटी सेवन यानी कि अगले से अगले वित्त वर्ष में इनको पर व्हीकल अगर आप देखें तो बिजनेस या तो फिर जो मुनाफा है वो आने की जो उम्मीद है वो आप आ, करते हुए चल सकते हैं। यानी कि ये वाला वित्त वर्ष देख लीजिए, अगला वित्त वर्ष देख लीजिए, इनको मुनाफा नहीं होना है और उसके बाद जो वित्त वर्ष आएगा वहाँ पे हो सकता है कि शायद ये कंपनी मुनाफे में आने की शुरुआत करती हुई दिखे। तो कम से कम दो वित्त वर्ष ऐसे हैं जहां इनको घाटा होना लाजमी है, ऐसा एक्सपर्ट्स मान के चल रहे हैं। एफ ट्वेंटी सेवन से हो सकता है कि ये कंपनी मुनाफे में आती हुई दिखे, जो कि एक बड़ी चिंता का विषय है, जिस वजह से हम देख रहे हैं कि हायर लेवल्स पे कोई भी लेवल पे आप देखिए इस शेयर में प्रॉफिट बुकिंग हावी होती हुई नजर आती है। अब करना क्या है, जो पाँच दिन में गिरावट होगी हाई लेवल से, अब उस रिकवरी में क्या खरीदारी करने के मौके हैं। हमने शरद मिश्रा डॉट कॉम के promoter and C I O Sharad Mishra साहब जी से बातचीत करी। उनका ये कहना है कि 120 से लेकर 133 रुपये ये ट्रेडिंग रेंज है, जिस रेंज में इस शेयर में फिलहाल कारोबार देखने को मिल रहा है। तो 133 का लेवल पार होने पर इस स्टॉक में जो मजबूती है वो और बढ़ती हुई नजर आ सकती है, यानी कि जो तेज़ी का ट्रेंड है वो और आगे बढ़ता हुआ नजर आ सकता है। इसलिए 120 रुपये के स्टॉप लॉस के साथ इसमें तेज़ी की पोजीशन में आप बने रह सकते हैं, यानी कि आप अपनी जो खरीदारी की पोजीशन अगर आपके पास है तो आप इसमें बने रह सकते हैं। आप चाहें तो फ्रेश खरीदारी भी कर सकते हैं, क्योंकि मार्केट ओवरऑल बुलिश है, तो उस लिहाज से एक सौ बीस रुपये के स्टॉप लॉस के साथ आप चाहें तो इसमें तेज़ी की पोजीशन बना के चल भी सकते हैं अगर आप फ्रेश खरीदारी करने का मन यहाँ पे बना के चल रहे हैं। लेकिन 133 का लेवल आप जरूर ध्यान में रखिए, जब 133 का लेवल इसमें पार होता हुआ दिखेगा तो स्टॉक में जो मजबूती है वो और भी ज़्यादा बढ़ती हुई नजर आ सकती है। 120 के नीचे जाए तो फिर आपको इससे एग्जिट कर लेना है। तो ये तो बात हुई Ola Electric की, जिसमें न्यूज़ फ्लो काफ़ी ज़्यादा है, शेयर में बहुत बड़ी तेज़ी आई IPO के लिस्टिंग के बाद से, उसके बाद एक फॉल भी देखने को मिला और उसके बाद रिकवरी में ज़्यादातर लोगों के मन में यही सवाल है कि क्या इस रिकवरी को भुनाना चाहिए, क्या इसमें खरीदारी करनी चाहिए, वेट करना चाहिए, क्या शेयर और भी गिर सकता है, क्या सही लेवल होगा खरीदारी करने का, ये सब हम आपके सामने रख दिया है। तो ऐसे ही ट्रेंडिंग स्टॉक्स को देखने के लिए Money9 के साथ आप लगातार बने रहिए।